घुट वारानिंग दोस्तों मैं अपनी चैनल एक्साम कोर्ण में आपकर सभत करता हूं आज हम बात करेंगे को डिकोर्डिंग के बारे में और जैसे कि मैंने आपको कल उसके थीरी बता रही थी ठीक है और आज हम जो कोस्सारा शोस सांब या डेखते हैं कि सब्सक्राइब को लिए या जी आपको बताने में कोई प्रॉब्लम में ना हुआ तो चलिए विम्मा देर लेट किये हुए चलते हैं को tr trap Q यह जब वो class पसंद आएगी तो like करेगा, share करेगा और subscribe करेगा तो देखिए पहला हम यह question लेते हैं और देखिए यह number coding है मक्तब की अक्षर coding के बारे में बात किया है ठीक है तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है WRIGSD ठीक है WRIGSD को क्या लिखा गया है VQHSD ठीक है यहाँ पर WRI मतलब right को VQHSD लिखा गया है तो mild को क्या लिखा जाएगा तो यहाँ पर आप एक बार देख पारे होंगे कि जो W है यहाँ तो W है तो यहाँ पर आप क्यो W है अगर आप देखें के तो पहले क्या आता है पहले यह जो है हमारा V आता है उसके बाद क्या आता है हमारा W तो UB V के बाद W आता है एक सेखें तो V के बाद जब W आता है तो आप देख पारे होगे कि यहाँ पर V आता है और यहाँ पर W dont यहाँ पर जो चीजे है वो मैदस हो रही है ठीक है कि यहां पर क्या हो ना हो रहा है माइनस वन हो रहा है और यहां पर देखिए आश जो है अगर आप क्यूबर पहले आता है दिसलिए माइनस ओन हो जा यहां पर बहा हो मी तरीके से यह तो आप यह कर लो एक तरistas तरीका यह है कि V बात होता है था यहाँ पर जैसा कि आपने देखा कि बी के बाद डबलू आता है तो V में जब W करेंगे तो हमारे ज़र चीजे हैं वो क्या हो जाएंगी एक तरीके से माइनस प्लस के बारे में इसे बात कियाजिए ठीक है तो देखते हैं किस तरीके से इसको हम समझ सकते हैं अब अगर हमें माइट का लिखना हो माइट तो अगर माइट का हम लिखेंगे तो M के बाद क्या आता है तीके L में जिसे कि अगर हम M में माइनस वन करें M माइनस वन करें तो हमें क्या आजाएगा M माइनस वन का मतलब होता है कि M से एक पीछे जाना है यहां पर किया चीजन होलेंगी यहां पर आ जाएगा यहां पर ऐक के एक पिछी मोड़ाइब करिगे अगर IF आ जाए स्ञार कि इह आ जाएगा है तो आजाएगा हमारा F और S के पीछे जाते हैं तो आजाएगा G, G के बाद S आता है ठीक है उसके बाद अगर T के बाद जाए, T के एक पीछे जाए तो हमारा S आजाएगा तो जैसा कि आपने देखा कि जो माइस्ट है इसका क्या हो जाएगा L, H, F, G, S तो इस तरीके से कि जो पहला question है वह हमारा clear हो गया यहाँ पर आपने यह देखा कि यह जो माइस्ट है इसमें से क्या हुआ है कि एक तरीके से प्लस माइस तरीके से हम count कर सकते हैं यहाँ पर यह जो M को अगर हम minus 1 करते हैं तो L आजाएगा चलिए question number हम two देखते है question number two देखिए हमारा लिखा हुआ है कि father father वक्का लिखा गया है H, C, B, J, G, T तो यहाँ पर हमें पूशा है कि SHIP मतलब SIP का हमें बताना है बहुत ही अच्छा question है अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि जो father है तो जैसा कि आप देख पा रहे होगे कि जो father है तो father में यहाँ पर क्या हुआ है plus का to add हुआ है मतलब F, G, H ठीक है A, okay, plus two करेंगे तो B और यह C, okay कुछ तो जैसा कि आपने देखा कि यहां पर क्या हुआ है प्लस का टू एड़ हुआ है बस सिंपल है अब अगर S है तो S में भी आपको प्लस का 2 एड़ कर रेना है ठीक है तो S के बाद P Q R S T U मतलब यहां पर क्या जाएगा हमारा U, उसके बाद आजाएगा H के बाद J आता है उसके बाद I के बाद A, B, C, T I के बाद क्या आता है हमारा K फिर R P के बाद Q, R तो जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पर हमारा प्लस टू एड हुआ था फादर में प्लस टू एड किया तो H, C, B, J, G, T हुआ उस प्रकार से सिफ में हमने प्लस टू एड करते गए तो हमारा यह चीज़े क्लियर होगे तो इस तरीके से यह कॉस्टन लग गया आपको जो चीज़े हैं वो समझने के लिए आपको बस उसमें देखना है कि कितने नंबर्स उसमें है कि लाइट को जे जी एफ आर लिखा गया है तो सॉर्ट को क्या लिखा लाएगा यह बहुत अच्छा कॉस्टन है और इसमें आप देख पा रहे होगे कि जो लाइट है ठीक है यहाँ पर जो लाइट है यहाँ पर माइस टू हुआ है देखिए माइस टू रहे है जे खेल मतलब के देखिए जे है ना तो जे के बाद क्याता है के ल ठीक है आई अई पी डू रस्टी यू भी टबू एक और एवी सीटी एफ जी ह आई जे एच आई जे के बाद के के बाद तो यहां पर क्या हुआ कि मानेस टू के बाद के के बाद लुए तो इसका मतलब कि दो जो है वो माइनस हो रहा है तो इस तरीके से अगर हम इसमें तो हर एक चीज में यहां पर एकर हम मानेस करेंगे तो फिर जी का ठीक है तो जी में अगर दो मानेस करते हैं तो हमारा क्या अदए मतलब एक तो आई मतलब दो चीज तो इसमें आप को यी जु हर एक चीज इसमें मैश कि वोई हो कर देना है यहां पर जैसे कि आपने लगाया था उस तरीके से आपको इसमें भी करना है ओके इसमें करने के लिए अगर आप क्यों एक तो क्यों हो गया और यह तो चीज़ हो गई माइनस उसके बाद एस जो हमारा यहां पर यहां पर यहां पर क्यों हो गया उसके बाद फिर एफ मिचकर थी ठीक है यहां पर क्या दाएगा हमारा आर हार के बाद एस तो इस तरीके से भी आपने स्कों को देखा उपर जैबर बस दूइब ऑन और मैंड इस टूओ है तो देखा आपने अब हम पर के बात करेंगे के बादर को लिखा के है तो ब्राउट को क्या लिखा दाएगा यह कुस्टन भी अच्छा कुस्टन है इंपॉर्टन है अगर हम बात कर लें कुस्टन फोर की तो इसमें क्या हुआ है कि यहां पर तो पहली बाता आप देख लिए मतलब यहां पर चीजैंग जो है फ्लिस टू वही है और यहां पर क्या हुआ है माइनस का ठीक है जो एल है ठीक है जो एल है ओके तो एल में अगर आब माईनस 3 करें के तो ओ आ जायगा ठीक है ओ बीक्यू आरेस्ट यू फी द्ल्म यह जो तरीके से यह हो गया उसके बाद आगे आप देखोंगे यह जो टी है यहाँ पर प्लस्टू होगा यहाँ पर प्लस्टू और माइनस प्लस्टू और माइनस ठीड़ चलेगा तो इस तरीके से भी इन चीजों को यहाँ रखना हमारे लिए बहुत ही इंपोर्टेट है तो यहाँ पर अगर पहले हम बात के लिए तो प्लस का टू होगा ओके तो ओके बात ओ यह में ठीक है ओ यहाँ के बात मतलब बीचे बाद दी ओके तो यहाँ पर क्या होदा हैगा दी ओके यहाँ पर क्यूं डी के बात क्यूं कि इंटिंगे बाद ओ है सारी ओ है ओ फिर क्यूं फिर आर फिर टी फिर उसके बाद क्या है आई और ई और फी ओके तो इस तरीके से भी इन को आप लगा सकते हैं जैसा कि हम देखा कि यहाँ पर जो भी है अगर हम इसमें प्लस टू एड करेंगे तो डी यादा एगा अगर इसके पहले हम ओको जिसे की M, N, O ठीक है तो O, P, Q एह तीन चीजे हाटी तो यहाँ पर आ गया अब O में O में अब अचाना आड करना है तो आ के पार P, Q ठीक है तो यहाँ पर क्यों हो गया ओके तो इस तरीके से आपने समझ गया समझ चुके है इस कॉस्शन को आपको सुन यहां पर आपको थोड़ा सा रिमांग लगाना देखिए यहां पर यहां पर यहां पर आप देख पा रहे होगे कि जो आर है यहां पर दो इस तरीके से यह सब्सक्राइब सेयगा चलता लिकद कर दिखा हो Touch तो बस इसमें कोई दिकत नहीं है आपको यही चीजीं दियान देनी थी ठीक है तो यहाँ पर अपर रिमाक लाके दो ठीक है यहाँ पर इनके नमबर्स मत लिखे लगे है ठीक है चलिए अब इसको यहाँ पर करेंगे तो आई यहाँ पर करेंगे तो डी यहाँ पर करेंगे तो टी यहाँ पर करेंगे तो एस फिर आई फिर आर फिर यू फ B फिर I, T and O, तो इस तरीके से ये जो सारे Question जैसे मैंने आपको पताए ये Sequence Wies लग जाएंगे ऑगे चलिए तो ये भी Question लग गया हमारा ये भी लग गया है यह सारे Question लग गया है अब हम Question No. Six की बात करेंगे Question No. Six है King ओके किहां पर किंग है और यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर líखा हुआ है पी आर एमटी मारी दिखा हुआ है पी और हैं तो यहां पर आप देख पालव कि जो कि इंदude कोड होगा तो वह हो जाएगा आई ओके जट आर एम समझने आपको कि रैंक कोड क्या होता है आई जट आर एम तो इस तरीके से जो नेक्स्ट कॉप्शन है देखे लिखावा है बी ल एल ए डी आप लिखा हुआ है एस पी टी एफ ए तो यहां पर आपको पूछा कि बी ए एल इー को क्या लिखा जाएगा यह कोस्ट आपक में यह आंसर देना है कि यह जो कोस्टिन आपको किस सरीके से लगए आज की सारे कोस्टिन मैं बेश में समार्थ हो गई अब हम कल जो है वो इसके अलामा और भी कोशने उसके बारे में बाथ करेंगे ठीक है तो क्लास कैसे लगी मुझे करें दिदो रूपताएगा और यदि अच्छी लगी हो तो लाइक करेंगा सेर करेंगा सब्सक्राइब करेंगा थाइक यूज